हलो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए प्रोजेक्टर के रिव्यू वीडियो में दोस्तों आज हम करने वाले हैं बोर्सो क्रिष्टल अपडेटेट प्रोजेक्टर का रिव्यू अब दोस्तों अपडेटेट में क्यों कह रहा हूं क्योंकि दोस्तों यहां पर कंपनी के त जरूर देखना और जो भी भाई पहले से इस projector को purchase कर लिया है तो नीचे seller का number है वहाँ से आप contact कीजे वहाँ पर आपको update मिल जाएगा और आप अपने projector को भी update कर सकते हैं update कैसे करना है क्या है सारा कुछ जो है आपको seller के जरिये जानकरी मिल जाएगी और अभी जब मैं यह वीडियो बना रहा हूं तो company के पास अभी जितने भी projector है सभी projector को update कर दिया गया है तो अभी आप अगर इस projector को purchase करते हैं तो आपको update करने की कुई जरूरत नहीं पड़ेग और update के बाद क्या-क्या चीजे solve भी हैं क्या-क्या चीज इंप्रूब हैं सारा कुछ मैं इसमें बताने वाला हूं तो वीडियो में बने रही है वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और बहुत से अब तक चैनल को subscribe नहीं किया तो भाई subscribe कर लो ताके आप लोगों को मेरे हर वीडियो के जानकारी notification आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप हमारी वीडियो को देख सकें तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी छोटी सी unboxing के साथ में box content और इसके look design के साथ साथ इसके connectivity port औ और features के बारे में दोस्तों आज हम करने वाले हैं बोर्सो crystal full HD android projector का review दोस्तों बोर्सो ब्रांड एक trusted brand है जिनके projectors काफी लाजबाव होते हैं चाहे वो brightness और picture quality हो आप इनके किसी भी projector को अपने budget के according purchase कर सकते हैं दोस्तों बोर्सो ब्रांड ने recently इस projector को launch किया है जो आपको under 20 के के range में मिल जाएगा projector के साथ आपको एक remote power cable HDMI cable AV cable manual guide और one year के warranty card मिल जाएगी projector के look design और build quality काफी अच्छी है projector में सारे connectivity port projector के left side में दिए गये हैं जैसे headphone port AV port memory card port HDMI port USB port और VGA port power input port आपको projector के left side में देखने को मिलेगा projector के top में control button focus existing wheel keystone correction wheel के साथ साथ बोर्सो ब्रांड का logo देखने को मिल जाएगा इस projector के नीची के तरफ आपको 4 rubber foot इसके लाबा projector के center में आपको tripod mount thread भी मिल जाएगा और सामनी के तरफ आपको एक height adjusting note जिसके दुरू आप अगर table में इ register कर सकते हैं दोस्तों ये 1080p native resolution वाला projector है जो आता है android version 9 के साथ में 1GB RAM 8GB internal storage आपको मिल जाएगा इस projector में brightness इस projector की 7500 lumens और NC lumens की बात करें तो 720 आपको मिलेगी contrast ratio आपको 12000 is to 1 का जो dynamic contrast ratio है इस projector में आपको upgraded LTPS display साथ में आपको bright ways LED brightening technology का use किया गया है जिसके वज़े से आपको bright picture के साथ साथ जबरदस picture quality का experience मिलने वाला है इस projector से आप 250 inch तक का screen बना सकते हैं ये projector wifi version 6 को support करता है और dual band wifi के साथ में आता है इसमें आपको Bluetooth version 5 मिल जाएग जिसे आप अपने projector को किसी भी Bluetooth speaker या फिर soundbar के साथ wirelessly connect कर सकते हैं और theater वाला experience पा सकते हैं इस projector में आपको एक 5 watt का speaker भी मिल जाएगा जिसके तुरू आप एक decent sound पा सकते हैं अपने छोटे से कमरे में अगर आपके पास कोई भी external device या home theater system नहीं है तब भी आप इस projector के inbuilt speaker से काम चला सकते हैं इस projector में आपको manual focus और manual keystone correction के साथ digital zoom in, zoom out, 4D keystone correction जैसे features भी मिल जाएंगे ये projector 4K को support करता है HDMI के तुरू इसके लावा ये projector HDR10 और HLG को भी support करता है तो दोस्तों ये तो थे projector की specs, specification और इसके कुछ highlighted features अब बात करते हैं projector की performance के बारे में दोस्तों ये projector मेरे 12 feet की camera में 106 screens का screen बना देता है, जिसमें lighting environment में भी इसके जो result है, वो काफी अच्छा है, यानि के दोस्तों इस projector की brightness काफी अच्छी है, जो camera में एक 9 watt का light on होने के बाद भी इस तरह का result आपको देखने को मिल जाता है, इस projector में आपको बहुत सारे inbuilt application मिल जाएंगे, जैसे क YouTube, Prime, Hosta, Netflix, इसके लावा दोस्तों आपको screencast, Miracast का भी option मिल जागा, साथ ही साथ आपको यहाँ Google Play Store भी मिल जागा, जिसके तुरों आप इस projector में अपने हिसाब से कोई भी application को download और install कर सकते हैं, दोस्तों इस projector की brightness तो काफी अच्छी है ही, इसका contrast भी काफी अच्छा है, picture quality काफी अच्छी है, आप इस projector को vertically or horizontally screen के center में रखके focus existing और keystone correction के मदद से image को set करते हैं, तो आपको काफी हद तक blur free image देखने को मिल जागा, तो दोस्तों यह तो थे projector के कुछ specificization, look, design और box content के बारे में अब बात करते हैं, इसकी performance जो update से पहले थी और update के बाद, दोस्तों इस update के बाद में जो projector में जो changes आये हैं, वो मैं आपको live दिखाने के कोशिस करता हूँ, और live बताने के कोशिस करता हूँ, सबसे पहले बात करें, तो यहाँ पर जो image की quality है, या फिर जो contrast है, वो मुझे थोड़ी बहतर लगे, थोड़ी और deep हमें देखने को मिल रहे हैं, इसके अनों ही YouTube में different क्या है, वो मैं आपको live दिखाने के कोशिस करता हूँ, सबसे पहले हम test करते हैं, inbuilt YouTube की, अब जैसे कि मान लिजे कि मैं search करता हूँ 4K वीडियो, और कोई भी 4K HDR वीडियो को मैं play करता हूँ, और उसके settings में मैं जाता हूँ, तो यहाँ आप देखेंगे, quality 720p से उपर आपको दिखाई नहीं देगा, और अगर कोई भी normal वीडियो जो की full HD वीडियो है, उसको मैं play करता हूँ, और उसके settings में मैं जाता हूँ, तो यहाँ पर आप 1080p देख सकते हैं, inbuilt YouTube आप अगर use करते हैं, तो आपको HDR content जो है, वो 720p से उपर आपको दिखाएगा न ले menu and text button को press करें, तो यहाँ पर आपको image mode मिल जागा, जिसमें आप अगर picture customization करें, तो यहाँ आप देख सकते हैं, कोई भी effect, कोई भी changes आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं, हला कि आप यहाँ से brightness, content, saturation, sharpness, hue को भी control करेंगे, तो यहाँ पर आपको कोई भी changes देखने को नह देखा रहा हूं, तो यहाँ पर आप अगर quality पे जाएं, और यहाँ से video format में जाएं, तो आपको यहाँ पर 1080p HDR देखने को मिल जाएगा, मगर दोस्तों यहाँ पर जो different, यहाँ पर भी आपको काफी कुछ different देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ आप देखें, तो 1080p, 60fps, 6.46 MBPS दिखा रहा है, AVC, ठीक है, इसके उपर वाला को मैं select करता हूं, तो यहाँ पर आप देख सकते है, quality जो है, इसमें भी change हो रहा है, और उपर वाला सबसे उपर, जो HDR है, इसको मैं select करता हूं, तो यहाँ पर भी आप देखेंगे, तो picture की जो quality है, वो आपको change देखने को म मिलेगी, ठीक है, तो यहाँ पर मुझे जो लगता है, कि best 1080p 68PS, जो AVC mode है, इसको मैं select करता हूं, तो यहाँ पर काफी अच्छे से smoothly ये play हो रहा है, और colors और brightness भी काफी अच्छे देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ पर screen में देख रहे हैं, कमरे में light on है, और यहा कर सकते हैं, उसके इलाबा, अगर आप remote पे menu and text के button को press करते हैं, तो यहाँ पर आपको picture mode मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आप अगर change करेंगे, जैसे कि यह personal setting पे चल रहा था, तो यहाँ देखिए, आपको यहाँ पर changes देखने को मिलेगा, इसके इलाबा आप personal में जाके brightness, contrast, saturation, sharpness और hue को भी control करके अपने हिसाब से picture quality को set कर सकते हैं, इसके लिए बाद दोस्तों, आपको inbuilt, prime video, netflix, hosta जैसे application मिल जाएगा, मगर मैं कभी भी किसी projector के साथ आपको यह recommend ने करता हूँ, कि आप किसी भी projector में inbuilt OTT platform के application को use करें, क्योंकि वहाँ पर आपको 480p से position है, तो बहतर यह है कि आप Amazon 5Tvistic या कोई बढ़ी ऐसा दूसरे brand का 5Tvistic को use कर सकते हैं, इस projector में भी आपको update के बाद में 5Tvistic के थूफ 4K का support मिल जाता है, पहले जो है Amazon 5Tvistic में भी आपको Amazon Prime के इराबा, किसी भी OTT platform में 4K का output दिखा नहीं रहा था, मगर अब update के बाद म है, मैं आपको source में जाके HDMI select कर देता हूं, और यहां पर मैंने use किया है, अपना Amazon 5Tvistic 4K, और यहां पर अगर मैं इसके settings में भी चला जाता हूं, और यहां से हम जाएंगे display and sound में, तो यहां अगर display में जाएंगे, तो आप up to 4K और यहां पर आप 4K resolution को भी देख सकते हैं, 4 settings में, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि quality जो है, वो 4K सो हो रहा है, और 4K में ही हमारा जो video content है, वो play हो रहा है, तो inbuilt YouTube में भी जो है, आप 4K देख सकते हैं, इसके इलावा किसी भी OTT platform के content को भी जो है, आप 4K में देख सकते हैं, क्योंकि हर OTT platform के content को यह 4K में support करता है, update के बाद एक और चीज यहाँ पर add हुई है तो यहाँ पर फिर से आप अगर जाएंगे menu and text में ठीके तो यहाँ सबसे नीचे आप अगर देखेंगे तो HDMI EDID version ठीके इसको आप select करेंगे तो यहाँ पर यह option पहले नहीं आता था जो कि update के बाद में यहाँ आया है करते हैं तो आपको YouTube के साथ सभी OTT platform के content 4K में देखने को मिल जाएगा 4K का option आपको मिल जाएगा और आप content को 4K में देख सकते हैं जो कि update से पहले आपको यह चीज नहीं मिलती थी तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि update के बाद में काफी कुछ इसमें आपको चीज देखने को मिलेगे और अभी के टाइम में इस प्रोजेक्टर में update के बाद में काफी कुछ improve भी हुआ है brightness इस प्रोजेक्टर के काफी अच्छी थी ही मगर दोस्तों update के बात में यहां पर आपको contrast ratio भी इंप्रूब देखने को मिलेगा साथने साथ ही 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 आपको Amazon 5TV stick में 4K सो नहीं करता था तो यहां पर वह भी support आपको मिल जाता है एक option आपको extra add कर दिया गया है इसक से आप external device purchase कर लिजे जैसे कि Amazon 5TV stick हो या फिर कोई भी दूसरे ब्रांड का Android box या 4K stick को आप purchase कर सकते हैं अपने choice के according जिससे आपको किसी भी inbuilt projector के YouTube हो या फिर किसी भी OTT platform के content से बहतर result आपको देखने को मिले तो भाई इस projector के साथ मैं भी मैं आपको recommend करूँगा कि आप external device क यूज कीजिए ताकि आपको और भी बहतर result देखने को मिले और बहतर content का आप experience कर सकें overall अगर conclusion की बात करो तो जिस प्राइज में यह projector अभी मिल रहा है उस प्राइज की हिसाब से यह projector आपको काफी अच्छा brightness sharp image बहतर इन picture quality के साथ साथ जबरदस कलर और contrast ratio भी इसमें आप आपको काफी अच्छा देखने को मिलेंगे black आपको फिल black देखने को मिलेंगे 4K का भी आपको support मिल जाता है साथ ही साथ HDR को भी support करता है तो इस price range में यह one of the best projector है जिसे आप definitely purchase कर सकते हैं तो दोस्तों यह था बहुर सो crystal updated projector का review उम्मित करूँगा दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आये तो प्लीज लाइक कीजे चैनल पे नहीं सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा इसके लाब दोस्तों आपको अगर प्रजेक्टर से कोई भी सवाल पुछना है तो नीचे comment box में comment कर सकते हैं आज का वीडियो बस इतने ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक कि लिए धन्यवाद चैन